हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां की हम पढ़ेंगे सामान्य हिंदी के बहुविकल्पी प्रश्न, जो कि हिंदी टीजीटी पीजीटी नेट जेआरएफ तथा सभी प्रकार की सरकारी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। पहला प्रश्न है, रहीमन रहीमन मोही न सुहाई, अमी पियावत मान बिंदु वरन विषदेय बुलाई, मान सहित मरिबो भला। इस पंक्तियों में छंद बताना है कि कौन सा छंद है। दोहा है, सोरठा है, चौपाई या Malini. Right answer option B है, सोरठा छंद है इन पंक्तियों में। अगला प्रश्न है, झांसी की रानी की रचनाकार कौन है? झांसी की रानी एक रचना का नाम है, तो इस रचना के रचनाकार बताने हैं कौन है? वृंदावन लाल वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान, जयशंकर प्रसाद या महादेवी वर्मा। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन बी, सुभद्रा कुमारी चौहान की यह पंक्ति है। चीफ की दावत किसकी कृति है? ऑप्शन है Kamleshwar, Bhishma Sahni, Rajendra Yadav, Dushyant Kumar. Right answer option B है, भीष्म साहनी की है रचना। जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे कहते हैं। जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे कहा जाता है। ऑप्शन है विशेष्य, विशेषण, विधेय या प्रविशेषण। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है विशेष्य। जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं और उसकी जो विशेषता बताई जाती है वह विशेषण कहलाता है। और विधेय जो है ये वाक्य का एक भाग होता है, जैसे उद्देश्य और विधेय, जिसके बारे में हम बात करते हैं वह उद्देश्य होता है और उसके बारे में जो कुछ बात की जाती है वह विधेय के अंतर्गत आता है। और प्रविशेषण वो होता है जो कि विशेषण की विशेषता बताता है, जैसे कि वह सुंदर है तो सुंदर विशेषण है, अगर हम सुंदर के आगे बहुत लगा देंगे, वह बहुत सुंदर है तो बहुत प्रविशेषण हो जाएगा। अगला है प्रश्न, माथा ठनकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सिरदर्द होना, माथा घायल होना, सोचना या संदेह होना। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन डी संदेह होना। ऑप्शन डी संदेह होना। मनोहर में कौन सी संधि है? गुण, वृद्धि, विसर्ग या दीर्घ संधि। राइट आंसर ऑप्शन सी है, इसमें है विसर्ग संधि, मनोहर में विसर्ग संधि है। अगला है, संतोष का सही संधि विच्छेद होगा। ऑप्शन है समधनतोष, संधनतोष, सहधनतोष, समनधनतोष। राइट आंसर है ऑप्शन ए समधनतोष बराबर संतोष। प्रत्येक किस समास का उदाहरण है? प्रत्येक कौन से समास का उदाहरण है? ऑप्शन है तत्पुरुष, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव और द्विगु समास। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन सी राइट आंसर ऑप्शन सी है, यह है अव्ययी भाव समास का उदाहरण। अगला प्रश्न है, त्रिभुज में कौन सा समास है? त्रिभुज में समास बताना है। द्विगु समास है, द्वंद्व समास है, तत्पुरुष समास है या फिर अव्ययी भाव समास है। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है द्विगु समास, त्रिभुज त्रि, जहाँ पर तीन यानी कि संख्यावाचक जब कोई चीज़ आती है तो वहाँ पर द्विगु समास हो जाता है। अगला है, पतंग शब्द का कौन सा अर्थ नहीं होता? इनमें से कौन सा है जो कि पतंग शब्द का अर्थ नहीं होगा? सूर्य, पक्षी, कीट या घोड़ा? राइट आंसर ऑप्शन डी है, इसमें घोड़ा इसका अर्थ नहीं होगा। घोड़ा इसके अतिरिक्त सूर्य भी होता है पतंग का अर्थ, पक्षी भी होता है और कीट भी होता है, लेकिन घोड़ा नहीं होता है, क्योंकि आपको नहीं में आंसर बताना है, इसलिए आपके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्न में कौन सा शब्द घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है? बाजी, तुरंग, हरि, करिवर। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी करिवर। यह घोड़े का पर्यायवाची नहीं है। इसके अतिरिक्त बाजी, तुरंग, हरि, इसका और एक हई होता है, घोटक होता है, ये सब घोड़े के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला है कौन सुमेलित नहीं है? इहलोक का परलोक, सगुण का निर्गुण, उच्च का निम्न, गुप्त का रहस्य। तो इसमें जो सुमेलित नहीं है वह बताना है। ऑप्शन डी राइट आंसर है, गुप्त और रहस्य दोनों क्या है? इहलोक का परलोक विलोम है, सगुण का विलोम निर्गुण है, उच्च का विलोम नित्य है, निम्न है, लेकिन जो गुप्त है, गुप्त का मतलब होता है रहस्य, यानी कि जिस चीज़ को छुपा के रखा जाता है, ये दोनों समानार्थी शब्द हो गए, इसलिए आपका गलत, सही सुमेल नहीं है। जिसका तेज समाप्त हो गया हो के लिए एक शब्द क्या होगा? निस्तेज, तेजस्वी, तेजी या तीव्र? राइट आंसर ऑप्शन ए है, निस्तेज हो जाएगा। आठ आठ आँसू बहाना मुहावरे का अर्थ है विचलित होना, बुरी तरह पछताना, संकट आना, विनाश होना। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, बुरी तरह पछताना। निम्न में कौन मात्रिक छंद नहीं है? इनमें से कौन है जो कि मात्रिक छंद नहीं है? नहीं है। चौपाई, रोला, हरिगीतिका या सवैया। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है, सवैया है, यह मात्रिक छंद नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन वर्णिक छंद नहीं है? वर्णिक छंद इनमें से कौन सा नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन डी है, कुंडलिया वर्णिक छंद नहीं है, जबकि कवित्त, मालिनी और मंदाक्रांता यह वर्णिक छंद है। निम्न में कौन अर्थालंकार नहीं है?
उपमा, रूपक, यमक या उत्प्रेक्षा। राइट आंसर ऑप्शन सी है यमक, यह अर्थालंकार नहीं है। अगला प्रश्न है, अधजल गगरी छलकत जाए कहावत का सही अर्थ क्या है? अधजल गगरी छलकत जाए इस कहावत का सही अर्थ बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है अल्पज्ञान का प्रदर्शन। यथार्थ का विपरीतार्थक शब्द क्या है? कल्पित, आदर्श, परोक्ष या पदार्थ। राइट आंसर ऑप्शन बी है आदर्श। यथार्थ का जो विपरीतार्थक यानी कि विमोल विलोम है वह है आदर्श। निम्न में कौन सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन है हिमांशु, अश्रु, नभराज, दिव्यांशु। पर्यायवाची है जो है वो बताना है इसमें, सूर्य का जो पर्यायवाची है। राइट आंसर ऑप्शन डी है दिव्यांशु है इसका पर्यायवाची, इसके अतिरिक्त ये इसकी पर्यायवाची नहीं है। अगला है, यहाँ पर वाक्य दिए गए हैं तो बताना है कौन सा वाक्य का शुद्ध रूप है, उसका चयन करना है। झूठा गवाही मत देना, तो इसका शुद्ध रूप किस प्रकार होगा? ऑप्शन बी झूठी गवाही मत देना। अगला प्रश्न है, बचपन से हमने हिंदी बोला है, तो शुद्ध रूप किस प्रकार होगा इसका? कि बचपन से हमने हिंदी बोली है। उसने नौकरी छोड़ दिया, इसका शुद्ध रूप हो जाएगा उसने नौकरी छोड़ दी। अगला प्रश्न है, संग्राम तथा करबला किसकी नाट्यकृतियां हैं? संग्राम और करबला किसकी नाट्यकृतियां हैं? Premchandra, Jaishankar Prasad, Mohan Rakesh, Jagdish Chandra Mathur. Right answer option A Premchandra. अगला है, निहार किसका काव्य संग्रह है? Mahadevi Verma, Sumitranandan Pant, Suryakant Tripathi Nirala, Jaishankar Prasad. Right answer option A है महादेवी वर्मा। गोपाल में कौन सा समास है? गोपाल में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, बहुव्रीहि, द्विगु या द्वंद्व। राइट आंसर ऑप्शन बी है बहुव्रीहि समास है। इसी के साथ आज की ये वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। चैनल पर अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।